Hello everyone, welcome to Umang tutorials. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे Binary memory के बारे में। सबसे पहले अगर मैं बात करूं Binary memory में, तो सबसे पहली चीज़ आती है बीट। बीट होती क्या है? बीट देखिए, यह computer मेमोरी का सबसे छोटा भाग होता है। जो सबसे छोटी इकाई होती है उसी को क्या कहा जाता है? बीट कहा जाता है। ये computer मेमोरी की सबसे छोटी इकाई होती है। इसमें इसका फुल फॉर्म होता है बाइनरी डिजिट्स, BIT। यहाँ से बाइनरी का बी लिया गया है और डिजिट का IT लिया गया है। तो बीट क्या है? बाइनरी डिजिट का संक्षिप्त रूप है। इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने जो एब्रीविएशन का देखे थे उसमें बाइनरी डिजिट का हम लोग देखे थे बीट का। उसके अलावा हम लोग इसमें बीट में देखिए दो ही चीज़ यूज़ होंगे। बीट में या तो होगा ज़ीरो या होगा वन। ज़ीरो या वन से ही निरूपित, ज़ीरो और वन नहीं होता, याद रखिएगा, ज़ीरो या वन मतलब एक बीट में एक ही संख्या आएगा, या तो ज़ीरो होगा या वन होगा। इसको दूसरे शब्दों में बोलें तो या तो ऑन होगा या ऑफ होगा। बटन वाले केस में लेते हैं तो ज़ीरो मान के चलिए ऑफ है, वन क्या है, स्विच ऑन है, इस टाइप का। तो इसमें क्या होंगे, या तो ज़ीरो होगा, ये आपका एक क्या है, बीट है, बीट के अंदर या तो ज़ीरो होगा या फिर क्या होगा, वन होगा। यहाँ तक क्लियर है? ये दोनों या में है, या तो ये होगा या ये होगा, इस टाइप का, ठीक है। अब बीट के बाद इससे थोड़ी बड़ी इकाई आती है, उसको कहा जाता है निबल। जो निबल होता है वो कुल चार बीट का होता है। चार बीट के समूह को क्या कहा जाता है, निबल कहा जाता है। क्लियर है? और यह आधे बाइट के बराबर होता है। आधे बाइट के बराबर कैसे होता है, आगे इसको मैं समझाऊंगा। इतना याद रखिएगा, चार बीट बराबर एक निबल या फिर आधा बाइट बराबर भी एक निबल होता है, ठीक है। अब यहाँ चार बीट कौन कौन से, देखिए आपका पहला बीट ये हो गया, दूसरा बीट ये हो गया, तीसरा बीट ये हो गया और चौथा बीट ये। चार बीट है टोटल। इन चार बीट से मिली जो संख्या आपका जो डिजिट बनता है उसको कहा जाता है क्या, निबल, ठीक है। चार बीट का एक निबल होता है। उसके बाद निबल से जो बड़ा आता है उसको कहा जाता है बाइट। बाइट में क्या होगा, यह आठ बीट के बराबर होगा, अर्थात आठ बीट के समूह को क्या कहा जाएगा, बाइट कहा जाएगा। यहाँ तक क्लियर है? आठ बीट के समूह को बाइट कहेंगे। और साथ ही देखिए वो आधा निब आधा बाइट था निबल जो है, ये दो निबल क्या होगा, एक बाइट के बराबर होगा। कैसे होगा अभी देखिए यहाँ डायग्राम में हम लोग समझते हैं। पहले हम लोग देखे थे चार बीट का क्या होता है, एक निबल होता है। तो यहाँ से यहाँ तक कितना बीट है, चार बीट है, और यहाँ से यहाँ तक चार बीट, और ये पूरा कितना है, आठ बीट है। आठ बीट का क्या होता है, आठ बीट का यहाँ पे देखिए आठ बीट का समूह को क्या कहा जाता है, बाइट कहा जाता है। और चार बीट के समूह को क्या कहा जाता है, निबल कहा जाता है। जो निबल है वो आधा बाइट के बराबर है, जस्ट आधा, और दो निबल यहाँ मिल रहे हैं तो क्या बन रहा है, एक बाइट बन रहा है। तो उसी को बोला गया है आठ बीट के समूह को, ये आठ बीट का आपको समूह दिख रहा है, इस आठ बीट के समूह को बाइट कहा जाता है, या फिर दो निबल के समूह को क्या कहा जाता है, बाइट कहा जाता है। है एक ही चीज। और यहाँ जो एक एक नंबर दिख रहा है आपको जीरो जीरो जीरो, ये एक जीरो को क्या बोलेंगे, यहाँ की जो संख्या है वो एक बीट है, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर। अब देखिए, कंप्यूटर मेमोरी में किसी अक्षर या कैरेक्टर को दर्शाने के लिए कम से कम आठ बिट अर्थात एक बाइट या दो निबल की ज़रूरत पड़ती है। मतलब कोई भी अक्षर है, कैरेक्टर है, इसको दर्शाने के लिए हम लोगों को कितना चाहिए, आठ बिट या दो निबल या एक बाइट। यही डायग्राम है, इसी चीज़ को मैं फिर से यहाँ दिखाया हूँ। एक जो संख्या है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, एक कोई भी जो खाना है, ये वाला आप खाना मान के चलिए, ये जो डिब्बा है ये क्या है आपका, एक बिट है। और ये पूरा जो आठ खाने का डिब्बा है ये क्या है, एक बाइट है, ये जो आठ बिट के बराबर है, या फिर बोल सकते हैं टू निब्बल, तीनों है एक ही चीज़। यहाँ तक क्लियर है। उसके अलावा हम लोग देखेंगे क्या है K B, M B, G B, T B, इन सब के बारे में आगे देखते चलेंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया। एक बिट बराबर या तो क्या होगा, एक बिट में ज़ीरो होगा या वन होगा। और चार बिट का क्या होता है, एक निबल होता है। आठ बिट का एक बाइट या दो निबल होता है। इसके आगे हम लोग अब बात करते हैं किलोबाइट क्या होते हैं, मेगाबाइट और गीगाबाइट, इन तीनों के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले जो किलोबाइट होता है, वन किलोबाइट, इसको हम लोग किसमें डिनोट करते हैं, one K B. One kilobyte is equal to one K B, यही इसी का शॉर्ट फॉर्म क्या है, वन के बी। वन के बी बराबर कितना होता है, एक हज़ार चौबीस बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट होता है, याद रखिएगा। One K B is equal to one thousand twenty four byte, एक हज़ार बाइट नहीं होता, एक हज़ार चौबीस बाइट होता है। अब एक हज़ार चौबीस को हम लोग अगर दो की घात में लिखना चाहें तो कैसे होगा, देखिए इसको मैं सिंपली बता रहा हूँ, दो की घात दस कैसे आ रहा है उसको समझते चलेंगे। कोई भी नंबर सिस्टम में आप अगर देखते हैं, चाहे डेसिमल नंबर सिस्टम हो, बाइनरी नंबर सिस्टम हो, हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम हो या ऑक्टेल नंबर सिस्टम हो, किसी में भी अगर देखते हैं तो उसकी घात रहती है। जैसे बाइनरी में दो की घात ज़ीरो बराबर क्या होगा, वन होगा। दो की घात एक बराबर दो होगा, दो की घात दो बराबर चार होगा। उसी प्रकार इसमें हम लोग रख के देखते हैं, दो की घात शून्य, दो की घात एक, दो की घात दो, दो की घात तीन, दो की घात चार, इस प्रकार से। तो दो की घात शून्य बराबर क्या होगा, एक होगा। दो की घात एक बराबर दो, दो की घात दो बराबर चार, दो की घात तीन बराबर आठ, दो दूनी चार दूनी आठ, दो की घात चार बराबर दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, ठीक है। दो की घात पाँच, दो की घात छः, दो की घात सात, दो की घात आठ, दो की घात नौ और दो की घात दस।
ठीक है। तो देखिए सोलह, इसके बाद क्या होगा, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन दूनी पाँच सौ बारह और पाँच सौ बारह दूनी यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं एक हज़ार चौबीस। यही क्या हुआ, टू घात two raise to the power ten bytes, दो की घात दस बाइट। इसी को हम लोग क्या लिख दिए शॉर्ट में, दो की घात दस बाइट को हम लोग एक हज़ार चौबीस जो बाइट है उसको हम लोग सीधा क्या लिख दे, दो की घात दस बाइट। यहाँ तक क्लियर है? ये कैसे आया, इसका लॉजिक समझ आया आपको? अगर समझ नहीं आया है तो इसके लिए आप कमेंट कीजिएगा या प्रीवियस वीडियो को थोड़ा बैक करके फिर से देखिएगा जो इसका कॉन्सेप्ट है। डेसिमल में अगर मैं बात करूँ ये कैसे है, इसके लिए हम लोग समझते तो देखिए इसका भी सेम कॉन्सेप्ट है। डेसिमल में जो आधार रहेगा वो क्या रहेगा, दस रहेगा। तो इसमें क्या करेंगे, दस की घात जीरो, दस की घात एक, दस की घात दो, दस की घात तीन, दस की घात चार, इस प्रकार से आगे बढ़ेगा ये। बाइनरी में क्या था, दो की घात में रह, अब हम संख्या लिखते थे जैसे दो घात जीरो, दो की घात एक। डेसिमल होगा, डेसिमल अर्थात दाशमिक संख्या पद्धति में उसका आधार रहेगा वो क्या रहेगा, दस रहेगा। दस की घात जीरो बराबर क्या होगा, एक होगा। दस की घात एक बराबर दस, दस की घात दो बराबर सौ, दस की घात तीन बराबर कितना होगा, एक हज़ार, और दस की घात चार बराबर आपका कितना होगा, दस हज़ार। ठीक है, इस प्रकार से होगा। आप सिंपली इसको समझें तो दस की घात जीरो है, जीरो यानी कि यहाँ पे क्या होगा, किसी भी संख्या की घात जीरो अगर होती है तो उसका मान क्या होता है, एक होता है। और यहाँ पे सिंपली जितना जीरो में घात है उतना जीरो लगा देना रहता है। जैसे दस की घात दो है तो यहाँ जीरो में घात कितना दिख रहा है, दो है तो दो जीरो, जीरो में घात कितना है, तीन है यहाँ, तो यहाँ तीन जीरो, जीरो में घात चार है तो चार जीरो, जीरो में जितना घात रहेगा उतना उस एक के पीछे जीरो लग, लगते चले जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए एक हज़ार चौबीस इसमें हम लोग निकाले थे, इस वाले में एक हज़ार वन के बी बराबर कितना निकाले थे, एक हज़ार चौबीस बाइट निकाले थे। एक हज़ार चौबीस बाइट जो है इक्विवेलेंट कितना है, किसके बराबर है, एक हज़ार के बराबर है। और ten raise to power three का मान भी कितना आ रहा है, एक हज़ार, लगभग लगभग कितना है, एक हज़ार के बराबर है। तो इसलिए यहाँ पे ये वाला लगभग बराबर का चिन्ह यूज़ किया गया है। ठीक है, लगभग बराबर, एग्जैक्ट नहीं है, एक के one K B is equal to ten raise to power three byte, exact नहीं है, लगभग उसके बराबर है। यहाँ तक क्लियर है। अब इसी को हम लोग आगे समझते एम बी में, के बी वाला समझ आए, यानी कि one K B is equal to कितना होगा, एक के बी बराबर कितना होगा, एक हज़ार चौबीस बाइट, one thousand twenty four bytes होगा। अब बात करें अगर एम बी की, तो one M B, one M B को फुल फॉर्म उसका क्या होगा, वन मेगाबाइट। वन मेगाबाइट बराबर कितना होगा, एक हज़ार चौबीस इसमें भी होगा 1024, क्या होगा, ये केबी होगा। यहाँ देखिए वन के बी बराबर कितना था, 1024 बाइट था। यहाँ वन एम बी बराबर कितना होगा, 1024 के बी। अगर इस के बी को हम लोग फिर से बाइट में कन्वर्ट करते हैं तो 1024 गुणित 1024 के बी होगा, ठीक है, दो एक हज़ार चौबीस हो, हो जाएगा, क्योंकि के बी का वैल्यू भी किस में है यहाँ पे, सॉरी ये अब किस में आ जाएगा, बाइट में आ जाएगा। अर्थात एक एम बी बराबर कितना होगा, या तो एक हज़ार चौबीस के बी होगा या फिर एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस बाइट होगा। यहाँ तक क्लियर है। तीसरा अगर बात करें वन जी बी का, वन जी बी जो है वन गीगाबाइट, उसका क्या होगा, तो उसका होगा एक हज़ार चौबीस M B. One G B is equals to कितना होगा, one thousand twenty four M B. अगर इस एम बी को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, के बी में कन्वर्ट करते हैं, तो एक हज़ार चौबीस के बी का ये हो गया एम बी का, और उसके बाद एक हज़ार चौबीस किसके लिए यूज़ होगा, ये होगा एम बी के लिए, ये हो गया किसके लिए, के बी के लिए, और यहाँ पे बाइट के लिए हम लोग करेंगे तो फिर एक हज़ार चौबीस कर देंगे। तो इतना जब करेंगे एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस, तो ये कितना में आ जाएगा, बाइट में आ जाएगा। अगर अपने को सिर्फ केबी में निकालना है, मतलब एक जीबी एक जीबी बराबर कितना केबी होता है, तो एक जीबी बराबर एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस केबी होता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये चीज़ समझ आ रहा है, कन्फ्यूजन हो रहा है क्या इसमें? सिंपल है, देखिए one K B is equals to one thousand twenty four byte, इसको हम लोग बाइनरी में अगर लिखें तो दो की घात दस बाइट होता है, और डेसिमल में लिखें तो दस की घात तीन। वन एम बी बराबर कितना होगा, इसमें दस दस घात बढ़ाते जाना है हम लोग को। दस घात क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये जो बढ़ रहा है ये दोनों में देखिए सेम टू सेम बढ़ रहा है, एक हज़ार चौबीस से ही मल्टीप्लाई होते जाएगा ये, तो यहाँ दस घात बढ़ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी होगा, इधर दस की घात बढ़ेगी तो यहाँ थर्टी हो जाएगा। और इसमें डेसिमल में घात तीन में बढ़ाना है, जैसे यहाँ तीन है तो यहाँ छः होगा, यहाँ नौ होगा, इस टाइप से। और इसमें देखें तो वन मिलियन बाइट्स यहाँ क्यों लिखा गया है, क्योंकि दस की घात अगर छः करते हैं, दस की घात छः मतलब छः शून्य, ठीक है। <clears throat> तो देखिए इसको हम लोग अगर गिने, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, दस लाख बराबर कितना होता है, वन मिलियन होता है। एक बार इसको मैं मिटा देता हूँ सबको। वन के बी बराबर हम लोग देखे थे एक हज़ार चौबीस बाइट, वन एम बी बराबर देखे थे कितना, एक हज़ार चौबीस के बी किलोबाइट।
उसके बाद वन जीबी बराबर देखे थे कितना, एक हज़ार चौबीस एम बी। यहाँ तक क्लियर है। अगर इस केबी को हम लोग कन्वर्ट करें किसमें, बाइट में, तो बाइट का क्या होगा, एक हज़ार चौबीस, ये तो ऑलरेडी है ही, और इस केबी को हम लोग बाइट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो केबी का जो बाइट में कन्वर्ट होता है तो कितना होता है, कितना भी संख्या रहे, ये संख्या तो सेम है, लेकिन इस केबी के लिए हम लोग कितना यूज़ कर रहे हैं, एक हज़ार चौबीस बाइट। अब ये किस में कन्वर्ट हो गया, एक हज़ार चौबीस बाइट, ठीक। तो वन एम बी बराबर कितना होगा, एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस बाइट या फिर एक हज़ार चौबीस किलो बाइट, दोनों सेम ही है। अगर वन जी बी की बात करें तो वन जी बी में वन जी बी का कितना होता है, एक हज़ार चौबीस एम बी, और एम बी को हम लोग के बी में कन्वर्ट करना है तो कितना से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये वाला है एम बी से सीधा बाइट में, तो एक हज़ार, ये क्या हो जाएगा इक्विवेलेंट एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस, ठीक है। ये क्या हो गया, बाइट में हो गया आपका। इस टाइप से कन्वर्ट किया जाता है। मैं इसी में दिखा रहा हूँ, आगे आप लोग खुद से भी कर सकते हैं, एज इट इज़ करना रहेगा। अगर टीबी की बात करें तो उसमें क्या हो जाएगा, एक ठो और एक हज़ार चौबीस ऐड हो जाएगा, तो एक टीबी में कितना हो जाएगा, एक दो तीन और चार ठो का रहेगा, एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस। और उसमें अगर पावर की बात करें तो यहाँ two raise to the power ten है, ट्वेंटी है, थर्टी है, तो उसमें क्या होगा, फोर्टी होगा, उसके आगे फिफ्टी, सिक्सटी, इस तरह से ये बढ़ते जाएगा। देखिए इसको वन टीबी वाले फॉर्म में हम लोग समझते हैं। वन टीबी बराबर कितना होता है, वन टेराबाइट या वन टीबी बराबर एक हज़ार चौबीस जीबी, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट। गीगाबाइट को हम लोग अगर कन्वर्ट करें किसमें, मेगाबाइट में, तो क्या हो जाएगा, एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट। अब इस मेगाबाइट को हम लोग फिर से कन्वर्ट करते हैं किसमें, किलोबाइट में, तो ये हो जाएगा एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस किलोबाइट, केबी में हो गया ये। अब इस केबी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं किसमें, बाइट में। बाइट में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस और एक एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा बाइट के लिए कितना, एक हज़ार चौबीस। तो यहाँ निष्कर्ष क्या हम लोग समझ रहे हैं, देखिए आप वन टीबी बराबर याद रखिएगा कितना होता है, एक हज़ार चौबीस जीबी होता है। और इस जीबी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं किसमें, एमबी में। तो देखिए एक हज़ार चौबीस जो था ये पहले से, इसको मैंने एज इट इज़ लिख दिया, और जीबी को एमबी में बदलते हैं तो कितना मल्टीप्लाई करना पड़ता है, एक हज़ार चौबीस, ठीक है। अब ये जो दो एक हज़ार चौबीस थे इन दोनों को मैंने फिर से लिखा और एमबी को केबी में बदलने के लिए फिर क्या कर दिया, एक हज़ार चौबीस से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ तक क्लियर है। अब इस केबी को बाइट में बदलने के लिए इन तीनों को इन तीनों को फिर सेम टू सेम लिख दिया और लास्ट में क्या किया, एक हज़ार चौबीस जो बाइट है उसके लिए मल्टीप्लाई कर दिया। इस प्रकार से हम लोग कोई भी संख्या का निकाल सकते हैं। अगर मैं बात करूं दो की घात चालीस कैसे आती है, दो की घात दस का हम लोग बढ़ाते जाते हैं कितना, दो की घात दस में हमेशा बढ़ाते जाते हैं, क्योंकि एक हज़ार का एक हज़ार चौबीस का वैल्यू कितना होता है, दो की घात दस। तो दो की घात दस गुणी दो की घात दस करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो की घात बीस। उसी प्रकार इस संख्या का अगर मैं निकालने के लिए बोलूँ तो यहाँ होगा दो की घात दस गुणित दो की घात दस गुणित दो की घात दस गुणित दो की घात दस। हम लोगों को गणित का नियम एक पता है कि जब आधार समान हो तो घातों को जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ आधार सबके समान है तो घात को हम लोग क्या करेंगे, ten plus ten plus ten plus ten, तो क्या हो गया is equals to two raise to the power forty. ये किस में आ रहा है आपका, बाइट में ही आ रहा है। आप चाहें तो ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं या ऊपर वाले प्रोसेस से, वो मैटर करता है क्वेश्चन किस टाइप का है। आगे हम लोग क्वेश्चन भी देखेंगे इसके हिसाब से, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन आया हुआ था ये cgvyapam के पटवारी 2019 के एग्जाम में, पटवारी 2019 में ये पूछा गया था, वन टीबी बराबर होता है, वन टीबी बराबर होता है, one TB is equals to, यहाँ क्या क्या पूछा है, ten raise to power three G B, ten raise to power six M B, ten raise to power nine K B या फिर उपयुक्त सभी। देखिए one T B is equals to क्या होता है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा, एक टीबी एक टेराबाइट बराबर क्या होता है, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट, ठीक है, एक हज़ार चौबीस जी बी। ऐसी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो फंसना नहीं है, इसमें कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो देखिए एक हज़ार चौबीस जी बी होता है, एक हज़ार चौबीस जी बी को हम लोग अगर पावर में लिखें तो कितना लिखते हैं, ten raise to the power three, और वो क्या होगा, जी बी होगा। जितना देखिए ये किसके इक्विवेलेंट है, एक हज़ार चौबीस हज़ार के इक्विवेलेंट है, हज़ार के लगभग, तो हज़ार में कितना जीरो है, तीन है, तो दस की घात तीन हो गया, तो ये जीबी, तो ये तो सही हो गया, इसके बराबर है। लेकिन दूसरा ऑप्शन देखते, ऐसे क्वेश्चन जिसमें उपयुक्त सभी का ऑप्शन हो, कभी भी जल्दीबाजी मत कीजिएगा क्वेश्चन बनाने में। हो सकता है इसमें दो सही हो, तीन सही हो, या फिर उपयुक्त तीनों सही हो, ठीक है। तो एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर आपको दो सही हो जाता है तो सीधा उपयुक्त सही में लगा दीजिएगा, तीसरा वो चेक करने के लिए समय बर्बाद मत कीजिएगा। लेकिन यहाँ मैं समझा रहा हूँ तो मैं चारों को आपको दिखाऊंगा, तीनों को बना के, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें इसको जीबी को हम लोग किस में कन्वर्ट करते हैं, एमबी में, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोग को 10 की घात तीन और ऐड करनी पड़ेगी। तो यहाँ 10 की घात तीन है और 10 की घात तीन है, अर्थात एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस ये करते हैं तो, तो इसकी इसमें क्या आ जाएगा, 10 की घात छः मेगाबाइट, ये भी सही है वन टी बी बराबर। और उसके बाद तीसरा जो आता है वो क्या है, एम बी को के बी में हम लोग बदलेंगे। के बी में बदलने के लिए फिर से क्या करेंगे, 10 की घात तीन इसमें और डाल देंगे, तो वो क्या हो गया, 10 की घात नौ के बी। अर्थात तीनों सही हैं। इसमें वन टी बी का जो उपयुक्त आंसर होगा वो 10 की घात तीन जी बी, दस की घात छः एम बी और दस की घात नौ के बी होती है, ठीक है। ये पूछा गया था आपका पटवारी 2019 के एग्जाम में, तो ध्यान रखिएगा ये चीज़। इसके अलावा एक और क्वेश्चन है, <clears throat> वन टेराबाइट ऑफ मेमोरी, एक टेराबाइट मेमोरी बराबर, अभी इसका एग्जांपल मैं आपको समझाया क्या होगा, one T B is equals to होता है कितना, एक हज़ार चौबीस जी बी, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट। और जीबी को कन्वर्ट करेंगे किसमें, एमबी में, तो कितना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एक हज़ार चौबीस से फिर मल्टीप्लाई कर देंगे। एमबी को हम लोग क्या करेंगे, फिर से केबी में बदलेंगे, तो उसके लिए क्या करेंगे, एक हज़ार चौबीस से फिर मल्टीप्लाई कर देंगे। और केबी को बाइट में बदलेंगे तो क्या करेंगे, एक हज़ार चौबीस से फिर मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ कितना एक हज़ार चौबीस आया, एक, दो, तीन और चार। तो इसका आंसर क्या होगा, एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस बाइट्स। ये बाइट में था। अगर इसको ten raise to the power में देता है तो ये सपोज कैसा रहता, ten raise to sorry two raise to the power में देता तो कैसा रहता, two raise to the power twenty, two raise to the power thirty, two raise to the power forty या फिर two raise to the power fifty, इस टाइप का भी बन सकता था। या चाहता तो वो क्या दे सकता था, दस की घात आपकी छः, दस की घात नौ, दस की घात बारह या दस की घात पंद्रह। सेम चीज़ है, आप चाहो तो जिसको जिसमें चाहो कन्वर्ट कर सकते हो। ये वाला क्वेश्चन पटवारी 2017 में पूछा गया था, ठीक है, उसमें भी ये इम्पॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है इसमें स्टूडेंट्स को जो जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहता फंस जाते हैं इस टाइप के क्वेश्चन में, क्योंकि लगते हैं सेम सब चीज़, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए। इस टाइप के क्वेश्चन बोनस क्वेश्चन होते हैं। अब बात करते हैं पीबी, ईबी और जेडबी का। वन पेटाबाइट जिसको वन पीबी बोलते हैं, वन पीबी बराबर क्या होता है आपका एक हज़ार चौबीस टीबी टेराबाइट, ठीक है, एक हज़ार चौबीस टेराबाइट होता है। और इसका इसको अगर two raise to the power में लिखें तो दो की घात पचास बाइट और दस की घात पंद्रह बाइट होती है। अगर मैं बात करूं वन एक्साबाइट की, वन ईबी, वन ईबी कितना होता है, एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट होता है पीबी, ठीक है। यहाँ एक हज़ार चौबीस का बहुत महत्व है ना, याद रखिएगा। उसके बाद अगर मैं बात करूं जेटाबाइट की, तो one zettabyte one ZB से इसको डिनोट किया जाता है। ये कितने के बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस ईबी के बराबर होता है, ईबी अर्थात आपका एक्साबाइट। इसमें अगर मैं बात करूं डेसिमल में और बाइनरी में, तो डेसिमल में देखिए दस की घात पंद्रह बराबर कितना होता है, वन पीबी या वन पेटाबाइट। दस की घात अठारह वो कितना होता है, वन एक्साबाइट। और दस की घात इक्कीस ये क्या होता है, वन जेटाबाइट, ठीक है। अगर मैं डेसिमल में बाइनरी में बात करूं तो दो की घात पचास जो होती है वो होता है वन पीबी के लिए, दो की घात साठ वन ईबी के लिए और दो की घात सत्तर वन जेड बी के लिए।
इसके बाद अगला जो आता है वो है योटाबाइट, ब्रोंटोबाइट और जियोबाइट, ठीक है। जियोबाइट सबसे बड़ा इकाई है हम लोग के बाइनरी जो नंबर सिस्टम होते हैं, Binary memory जो होती है, ठीक है, उसमें सबसे बड़ा आपका क्या है, स्टोरेज है। तो वन योटाबाइट, इसको वन वाई बी से डिनोट किया जाता है। वन योटाबाइट बराबर क्या होता है आपका एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट, एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट। और वन ब्रोंटोबाइट, वन बीबी जिसको बोलते हैं, one brontobyte is equal to कितना होगा, एक हज़ार चौबीस योटाबाइट, वाई बी से डिनोट किया जाएगा। और वन जियो बाइट, वन जियो बाइट बराबर क्या होगा, जियो बाइट को जीबी नहीं जियो बाइट ही लिख देते हैं, ठीक है। वन जियो बाइट इस यह होता है एक हज़ार चौबीस ब्रोंटोबाइट के बराबर, एक हज़ार चौबीस बीबी के बराबर। अब इसको एक साथ देखते हैं सबको, क्योंकि अलग अलग देखते हैं तो कंफ्यूजन होता है। देखिए वन बिट जो था, वन बिट देखे थे, ये क्या होता है, जीरो या वन होता है, या तो जीरो होगा या फिर क्या होगा इस डिब्बे में वन होगा, इन दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है। उसके बाद वन बिट वन बिट होते हैं, उसमें क्या होता है, दो डिजिट होते हैं, बाइनरी डिजिट, या तो जीरो या वन। उसके अलावा जो फोर बिट होते हैं, फोर बिट अर्थात इस प्रकार का चार बिट रहेगा इसमें। फोर बिट क्या होता है, उसको कहा जाता है वन निबल। और यदि यही फोर बिट क्या हो, दो ठो फोर बिट का है, वो क्या बन जाता है, एट बिट बनता है। ये दोनों फोर बिट क्या बन गया, एट बिट हैं। और ये एट बिट क्या कहलाते हैं, वन बाइट कहलाते हैं, वन बाइट, ठीक है। अब इस वन बाइट इस प्रकार से एक हज़ार चौबीस बाइट रहेंगे, इस वन बाइट के बराबर कितना, एक हज़ार चौबीस बाइट रहेंगे, तो उनको कहा जाता है वन किलो बाइट। अब एक हज़ार चौबीस जो किलो बाइट है उन उन सबसे मिलकर जो बनता है उसको कहा जाता है वन मेगाबाइट, वन एम बी। एक हज़ार जो चौबीस एम बी होता है, एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट से मिलकर क्या बनता है, वन जी बी, एक हज़ार सॉरी वन गीगाबाइट, ठीक है। और एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट से मिलकर जो बनता है उसको कहा जाता है वन टेराबाइट या टीबी। उसके बाद एक हज़ार चौबीस टीबी से जो मिलकर बनता है उसको कहा जाता है वन पेटाबाइट, वन पीबी। एक हज़ार चौबीस पीबी से मिलकर बनता है उसको कहा जाता है वन एक्साबाइट, वन ईबी। एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट से या एक हज़ार चौबीस ईबी से मिलकर जो बनता है उसको कहा जाता है वन जेटाबाइट, जेड से डिनोट किया जाता है। उसके बाद एक हज़ार चौबीस जेड जेड बी या जेटाबाइट से मिलकर जो बनता है उसको कहा जाता है वन योटाबाइट। उसके बाद है आपका एक हज़ार चौबीस योटाबाइट से मिलकर जो बनता है उसको कहा जाता है वन ब्रोंटोबाइट। और लास्ट आपका क्या है, एक हज़ार चौबीस ब्रोंटोबाइट से मिलकर जो बनता है उसको कहा जाता है वन जियोबाइट।
ठीक है। तो इसमें देखिए जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं लाल रेड कलर से रखा हूँ। जैसे एट बीट का पूछा गया था cgvyapam के P D E O G three दो हज़ार सोलह के एग्जाम में एक बाइट बराबर कितना बीट होता है ये पूछा गया था, या निब्बल से रिलेटेड पूछा गया था, ठीक है। उसके अलावा cgvyapam के ए डी ओ के एग्जाम में दो हज़ार बारह में पूछा गया है एक जी बी बराबर कितने एम बी होते हैं, ये वाला सवाल पूछा गया था। उसके अलावा दो हज़ार उन्नीस में सी एस पी सी एल का दो हज़ार उन्नीस के एग्जाम में पूछा गया था एक one T B is equals to how much G B, तो वन टी बी बराबर कितना जी बी होता है, एक हज़ार चौबीस जी बी। वहाँ अलग अलग ऑप्शन थे, ठीक है, एम बी में रहा होगा, जी बी में रहा होगा, तो वो ऑप्शन के हिसाब से वो पेपर मेरे को नहीं मिला है, ठीक है, उसका पेपर कट नहीं मिल पाया, इस कारण मैं सिर्फ मेंशन किया हूँ, किसी बुक से मेरे को ये मिला था। अब देखिए यहाँ एक बेसिक सा कंफ्यूजन होता है पेपर में। आप कभी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने जाते हैं तो आपको कुछ चीज़ें दिखेंगी जिसके कारण डाउट होता है। जैसे हम लोग जितना भी पढ़ रहे हैं अभी क्या पढ़ रहे हैं, K B, M B, G B, T B, P B, E B, Z B, Y B, इस टाइप का पढ़ रहे हैं। ये सब डेसिमल सिस्टम के हैं। अगर हम लोग ध्यान दें तो ये सब क्या है, डेसिमल सिस्टम के हैं, kilo, mega, giga, tera. But actual में जो बाइनरी सिस्टम होते हैं, बाइनरी सिस्टम में के बी नहीं लिखा रहता, के बी की जगह क्या लिखाता है, के आई बी, सब में आई लग जाता है। एम बी की जगह एम आई बी, जी बी की जगह जी आई बी, टी बी की जगह टी आई बी। तो बीच में कहीं भी अगर आई दिखता है आपको तो कंफ्यूज नहीं होना है, वो है वही चीज़, दो की घात दस, दो की घात बीस, दो की घात तीस, दो की घात चालीस, दो की घात पचास, दो की घात साठ, दो की घात सत्तर, इस प्रकार से एक हज़ार चौबीस। और एक हज़ार चौबीस गुणित एक हज़ार चौबीस को अगर आप करते हैं तो वो कितना होगा, इसके बराबर होगा। अगर तीन एक हज़ार चौबीस को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो किसके बराबर होगा, इसके बराबर। और ये सब जो डेटा है ये किसमें है, वैल्यू इन बाइट्स है, बाइट में ये वैल्यू है, ठीक है। इस प्रकार से ये बढ़ते जाता है आगे। तो यहाँ जो बता रहा हूँ मैं ये कि कभी आपको एग्जाम में पूछ दिया कि वन जी आई बी बराबर कितना एम बी, एम आई बी, तो हम लोग क्या करेंगे, वो आप सिंपली समझिएगा, वो पूछना चाह रहा है one G B is equal to how much M B. I को आप इग्नोर कीजिएगा। अगर इस टाइप का क्वेश्चन, मैं एक दो क्वेश्चन मेरे को दिखा है उस टाइप का आता है तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये है वही चीज़ <clears throat> अभी जो बताया उसका ये सारांश था। अब देखिए हम लोग केबी का जो टू रेस टू पावर और टेन रेस टू पावर में जो कंफ्यूजन है उसको मैं यहाँ क्लियर करने के लिए इसको एक्स्ट्रा ऐड किया हूँ। वही चीज़ है जो मैं बता चुका हूँ, बट एक साथ बता रहा हूँ। देखिए दो की घात दस कैसे आती है ये आपको तो पता चल गया, और दस की घात तीन कैसे आती है ये पता चल गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ जितने भी है के बी, इस नाम को आपको रटना नहीं है, कोशिश कीजिएगा आप तीन तीन के पेयर में याद करिए, तीन तीन के पेयर में।
आपको धीरे से याद हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले K B, M B, G B, इन तीनों को तो हम लोग सब जानते हैं, मोस्टली सबको पता रहता है इसका नाम, के बी क्या होता है, एम बी क्या होता है, जी बी। जो डाउट्स होते हैं वो होते हैं ऊपर में, ठीक है। तो इसको क्या कर सकते हैं, टी पी ई और क्या जेड वाई बी, और वन जीरो बाइट को आप जीरो बाइट के नाम से याद रखिएगा, T P E Z Y B, यहाँ ये है। आप इस टाइप से कुछ भी करके इसका कूट बना के रखिएगा किसके बाद क्या आता है, क्योंकि किसके बाद क्या आता है उसी के ऊपर ये चार्ट डिपेंड करता है। तो देखिए सबसे पहला आपको पता चल गया किलो बाइट का two raise to power ten होता है, तो उसके बाद का क्या होगा, टू रेस टू पावर ये टेन से क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, उसके बाद thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety और हंड्रेड। बहुत ईजी है, ट्रिकी टाइप का है, कोई ज़्यादा कठिनाई नहीं है। आपको अगर नाम पता है किसके बाद कौन आता है तो आप ये आराम से कर सकते हैं। स्टार्ट कीजिएगा दो की घात दस से और दो की घात सौ तक जाएगा, सिर्फ और सिर्फ दस दस बढ़ाना है। क्या करना है, प्लस टेन करना है पावर में। अगर मैं बात करूं डेसिमल में दस की घात में, तो यहाँ देखिए दस की घात तीन, दस की घात छः, दस की घात नौ, दस की घात बारह, अर्थात घात में क्या हो रहा है, दस की जो भी घात रहेगी उसमें प्लस तीन करना है। तो यहाँ दस की घात तीन में प्लस तीन किए, दस की घात छः, छः में प्लस तीन किए नौ, नौ में प्लस तीन किए बारह, बारह में प्लस तीन किए पंद्रह, पंद्रह में प्लस तीन किए अठारह, इस प्रकार से इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस और तीस। ये भी क्या हो रहा है, यहाँ दो की घात दस से स्टार्ट हो रही है, सौ तक जा रहा है। यह तीन की घात, सॉरी दस की घात तीन से स्टार्ट हो रही है और ये थर्टी तक जा रहा है। इसमें याद रखिएगा, इसमें प्लस कितना करना है, थ्री करना है, घात तीन तीन बढ़ाते चलना है, ये बस आपको जानना है। और देखिए वन मिलियन बाइट्स क्या होते हैं, तो जितना घात रहता है उतना जीरो डाल दीजिए एक के बाद। यहाँ छः घात है, दस की घात छः, तो देखिए इकाई दहाई, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, दस लाख बराबर कितना होता है, वन मिलियन होता है। उसके कारण इसको वन मिलियन बाइट बोले। वन बिलियन में क्या होगा, इसमें और तीन जीरो ऐड कर देता हूँ, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब, ठीक है। तो एक अरब अर्थात क्या हो गया, वन बिलियन। उसके अलावा वन ट्रिलियन में क्या होगा, इसमें और तीन जीरो ऐड कर देंगे, अर्थात टोटल कितने जीरो रहेंगे, बारह जीरो। इस टाइप से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ तक वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया होगा और आप चैनल में अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।